नमस्कार दोस्तों, आप सुन रहे हैं डेली करेंट अफेयर्स अपडेट तीन अक्टूबर दो हज़ार बाईस। मैं हूं आपकी आर जे प्रियंका और बिना किसी देरी के शुरू करते हैं हमारा आज का डेली अपडेट कार्यक्रम, जिसके पहले डेली अपडेट का शीर्षक है महत्वपूर्ण दिन। विश्व वास्तुकला दिवस तीन अक्टूबर। विश्व वास्तुकला दिवस प्रत्येक अक्टूबर के पहले सोमवार को मनाया जाता है, जिसे मानव आवास के भविष्य के लिए अपनी सामूहिक जिम्मेदारी की दुनिया को याद दिलाने के लिए उन्नीस सौ पचासी में International Union of Architects U I A द्वारा स्थापित किया गया था। मानव बस्तियों के निर्मित ताने बाने की आधारशिला होने के कारण वास्तुकला को स्थिरता, पर्यावरण, स्वास्थ्य, सामाजिक संपर्क और संस्कृति प्रभावित करने की जिम्मेदारी है। लेकिन इन प्रभाव के कुछ महत्वपूर्ण सिद्धांतों के साथ एक स्वस्थ दुनिया को प्राप्त करने में वास्तुकला एक महत्वपूर्ण उपकरण है। आइए बढ़ते हैं हमारे दूसरे डेली अपडेट की तरफ, जिसका शीर्षक है पुस्तकें। दिल्ली विश्वविद्यालय के सौ साल पूरे होने के जश्न के लिए पुस्तक का विमोचन। हिंदू कॉलेज के पूर्व छात्र केंद्रीय मंत्री हरदीप सिंह पुरी द्वारा संपादित एक पुस्तक, जो दिल्ली विश्वविद्यालय के कुछ सबसे प्रसिद्ध पूर्व छात्रों के उपाख्यानों और व्यक्तिगत कथाओं का संकलन है, को विश्वविद्यालय के वास्तविक सार को समाहित करने वाले अध्यायों के साथ जारी किया गया, ताकि भावी छात्रों को इसकी जीवन संस्कृति और प्रसिद्ध छात्रों की नज़र से छात्र जीवन की खोज करने की अनुमति मिल सके। हिंदू कॉलेज ने दिल्ली विश्वविद्यालय की शताब्दी के अवसर पर Delhi University celebrating hundred glorious years पुस्तक के विमोचन की मेजबानी की। आइए बढ़ते हैं हमारे तीसरे डेली अपडेट की तरफ, जिसका शीर्षक है निधन। वरिष्ठ कांग्रेस नेता आर्यदान मोहम्मद का निधन। वरिष्ठ कांग्रेस नेता आर्यदान मोहम्मद का सतासी वर्ष की आयु में केरल के कोझिकोड में निधन हो गया। उनका कुछ दिनों से एक निजी अस्पताल में इलाज चल रहा था। वह उन्नीस सौ सतहत्तर में नीलांबुर सीट जीतकर केरल विधानसभा पहुंचे। उन्नीस सौ सतासी से दो हज़ार ग्यारह तक उन्होंने नीलांबुर से हर चुनाव जीता। आर्यदान मोहम्मद उन्नीस सौ अस्सी में वाम मोर्चा ग्रुप ए का हिस्सा रहने के दौरान ई के नयनार कैबिनेट में मंत्री भी थे। वह ए के एंटनी मंत्रिमंडल और ओमन चांडी मंत्रिमंडल में मंत्री पद भी संभाल चुके हैं।
आइए बढ़ते हैं हमारे चौथे डेली अपडेट की तरफ, जिसका शीर्षक है विज्ञान और प्रौद्योगिकी। भारत हर गांव में four G five G connectivity के लिए तीस अरब डॉलर का निवेश करेगा। I T मंत्री अश्विनी वैष्णव ने कहा कि सरकार देश भर के हर गांव में फोर जी और फाइव जी के लिए अंतिम छोर तक नेटवर्क पहुंच सुनिश्चित करने और ग्रामीण क्षेत्रों में एक मजबूत डिजिटल बुनियादी ढांचे के निर्माण के लिए लगभग तीस अरब डॉलर का निवेश कर रही है। ग्लोबल फिनटेक फेस्ट दो हज़ार बाईस में बोलते हुए वैष्णव ने कहा कि सरकार अब तक डेढ़ लाख से अधिक ग्राम पंचायतों तक पहुंच चुकी है। मंत्री ने जोर देकर कहा, अब हम ग्रामीण उद्यमियों का एक संपूर्ण पारिस्थितिकी तंत्र बना रहे हैं जो युवाओं की ऊर्जा को देश के हर गांव में अच्छी गुणवत्ता, उच्च गति डेटा कनेक्टिविटी लेने के लिए प्रेरित कर रहे हैं। आइए बढ़ते हैं अपने पांचवें डेली अपडेट की तरफ, जिसका शीर्षक है पुरस्कार। डैनियल स्पीलमैन ने जीता गणित में ब्रेक थ्रू पुरस्कार दो हज़ार तेईस। येल के डैनियल स्पीलमैन ने सैद्धांतिक कंप्यूटर विज्ञान और गणित में कई खोजों के लिए गणित में ब्रेक थ्रू पुरस्कार जीता है। पुरस्कार तीन मिलियन डॉलर के पुरस्कार के साथ आता है। कंप्यूटर विज्ञान, सांख्यिकी और डेटा विज्ञान और गणित और अप्लाइड गणित के स्टर्लिंग प्रोफेसर स्पीलमैन ने दो हज़ार छह से येल में पढ़ाया है। लंबे समय से चले आ रहे गणितीय रहस्यों को सुलझाने के अलावा उनके काम ने कंप्यूटिंग, सिग्नल प्रोसेसिंग और इंजीनियरिंग के क्षेत्र में महत्वपूर्ण और बहुत व्यवहारिक लाभ उठाए हैं। आइए बढ़ते हैं हमारे छठवें डेली अपडेट की तरफ, जिसका शीर्षक है राष्ट्रीय वायु गुणवत्ता में सुधार के लिए कार्रवाइयों के आधार पर एक सौ इकतीस शहरों को रैंक देगा केंद्र। पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय M O E F C C वायु गुणवत्ता में सुधार के लिए शहरों को उनके कार्यों के आधार पर रैंक करने के लिए राष्ट्रीय स्वच्छ वायु कार्यक्रम दो हज़ार उन्नीस एन सी ए पी के तहत स्वच्छ वायु सर्वेक्षण कार्यक्रम शुरू करेगा। मंत्रालय ने गुजरात में पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रियों के दो दिवसीय राष्ट्रीय सम्मेलन के दौरान कहा, स्वच्छ वायु सर्वेक्षण दो हज़ार पच्चीस दो हज़ार छब्बीस तक वायु प्रदूषण को चालीस प्रतिशत तक कम करने के लिए एन सी ए पी के हिस्से के रूप में तैयार की गई शहरी कार्य योजनाओं को लागू करने के लिए देश के एक सौ इकतीस शहरों को रैंक देगा। आइए बढ़ते हैं हमारे सातवें डेली अपडेट की तरफ, जिसका शीर्षक है नियुक्ति। डॉक्टर राजीव बहल को आई सी एम आर के महानिदेशक के रूप में नामित किया गया।
केंद्र सरकार ने डब्ल्यू एच ओ में वर्तमान में तैनात डॉक्टर राजीव बहल को तीन साल की अवधि के लिए भारतीय आयुर्विज्ञान अनुसंधान परिषद आई सी एम आर सह सचिव स्वास्थ्य अनुसंधान विभाग डी एच आर के महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया है। सरकारी दस्तावेज में कहा गया है, मंत्रिमंडल की नियुक्ति समिति ने भारतीय आयुर्विज्ञान अनुसंधान परिषद आई सी एम आर के महानिदेशक सह सचिव स्वास्थ्य अनुसंधान विभाग के पद पर डॉक्टर राजीव बहल की नियुक्ति को तीन साल की अवधि के लिए मंजूरी दे दी है। आइए बढ़ते हैं हमारे आठवें डेली अपडेट की तरफ, जिसका शीर्षक है शिखर सम्मेलन और सम्मेलन। मनसुख मंडाविया द्वारा लॉन्च किया गया आरोग्य मंथन दो हज़ार बाईस। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मंडाविया ने आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना A B P M J A Y के चार साल पूरे होने और Ayushman Bharat digital mission A B D M के एक साल पूरे होने का जश्न मनाने के लिए आरोग्य मंथन दो हज़ार बाईस का उद्घाटन किया। स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय के अनुसार दो दिवसीय आयोजन में स्वास्थ्य क्षेत्र के वैश्विक और राष्ट्रीय विशेषज्ञों के साथ साथ शिक्षाविदों, थिंक टैंक, उद्योग और मीडिया के प्रतिनिधियों की सक्रिय भागीदारी थी। आइए बढ़ते हैं हमारे नौवें डेली अपडेट की तरफ, जिसका शीर्षक है नियुक्ति। रेलटेल के नए अध्यक्ष और एम डी के रूप में संजय कुमार नामित। रेलटेल कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया ने कंपनी के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक के रूप में संजय कुमार की नियुक्ति की घोषणा की। वह Indian Railway Service of Signal Engineers I R S S E one के अधिकारी हैं। वह वर्तमान में कंपनी में नेटवर्किंग, योजना और विपणन के निदेशक के रूप में कार्यरत थे। संजय को I R S S E के एक अधिकारी के रूप में काम करने का उनतीस से अधिक वर्षों का अनुभव है, जिसमें कंपनी में परियोजनाओं और विपणन विभागों के प्रबंधन के बीस से अधिक वर्षों का अनुभव शामिल है। रेलटेल एक मिनी रत्न श्रेणी वन एक सूचना और संचार प्रौद्योगिकी आई सी टी प्रदाता है। आइए बढ़ते हैं हमारे दसवें व अंतिम डेली अपडेट की तरफ, जिसका शीर्षक है नियुक्ति। पूर्व भारतीय कप्तान दिलीप टिर्की हॉकी इंडिया के अध्यक्ष चुने गए। भारत के पूर्व कप्तान दिलीप टिर्की को हॉकी इंडिया एच आई के नए अध्यक्ष के रूप में निर्विरोध चुना गया है।
तीन बार के ओलंपियन, जिन्हें भारत के सर्वश्रेष्ठ डिफेंडर्स में से एक माना जाता है, ओडिशा के हॉकी महासंघ के अध्यक्ष के रूप में अपना नामांकन दाखिल करने के बाद अध्यक्ष के रूप में पदभार ग्रहण करने के लिए पसंदीदा थे। दिलचस्प बात यह है कि टिर्की राष्ट्रीय खेल महासंघ की कमान संभालने वाले दूसरे खिलाड़ी होंगे। एफ I H ने टिर्की को हॉकी इंडिया का नया प्रमुख बनाने की तुरंत स्वीकृति दे दी और चुनाव प्रक्रिया पूरी करने के लिए हॉकी इंडिया को बधाई दी। तो इस अपडेट के साथ ही हमारा आज का कार्यक्रम डेली करेंट अफेयर्स अपडेट तीन अक्टूबर दो हज़ार बाईस यहीं समाप्त होता है। ज़्यादा जानकारी के लिए जुड़े रहिए। मैं हूं आपकी आर जे प्रियंका। धन्यवाद।